नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके कि अभी की जो ताज़ा खबर है, Breaking News है कि हिमाचल प्रदेश में एक और बड़ी योजना शुरू, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जो है की बड़ी घोषणा। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जो कौन सी योजना शुरू की है और क्या कहा है, आज कैसी हिमाचल की स्थिति है, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जो कहा है आज की Breaking News में कि अब प्रवासी मजदूर हिमाचल के डिपुओं में ले सकेंगे सस्ता राशन। तो अब जो है प्रवासी मजदूर भी हिमाचल के डिपुओं में जो है वो सस्ता राशन जो है वो ले सकते हैं। तो आगे बताया है कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सोमवार को जो है शिमला में प्रवासी मजदूरों के लिए one nation one ration card योजना के अंतर्गत खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले विभाग की अंतर्राज्यीय पार्ट पोर्टेबिलिटी योजना का जो है शुभ आरंभ किया। तो मुख्यमंत्री ने कहा कि इस योजना से उपभोक्ताओं को देश में कहीं भी उचित मूल्यों की दुकानों से जो है वो राशन लेने में सहायता मिलेगी। तो कहा कि इस राशन कार्ड की राष्ट्रीय पोर्टेबिलिटी योजना के अंतर्गत किया जाएगा। योजना से देश के लगभग सड़सठ करोड़ लोगों को जो है वो लाभ मिलेगा। इनमें हिमाचल के लाखों लोग भी शामिल है। जयराम ठाकुर ने कहा कि केंद्र सरकार ने देश के लगभग आठ करोड़ प्रवासी मजदूरों को दो महीने के लिए मुफ्त अनाज देने का जो है निर्णय लिया है। तो जिन मजदूरों के पास राशन कार्ड नहीं है उन्हें भी हर महीने प्रति व्यक्ति निःशुल्क पाँच किलो आटा अथवा चावल और एक किलो दाल दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस योजना के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश को दो हज़ार आठ सौ चौंसठ दशमलव चार छः टन खाद्य सामग्री जो है आवंटित की गई है, जिससे प्रदेश सरकार को लक्षित समूहों तक राशन प्रदान पहुंचाने में जो है वो सुविधा होगी। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव संजय कुंडू, सचिव खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति अमिताभ अवस्थी और निदेशक खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति आबिद हुसैन सादिक भी उपस्थित थे। तो इस बैठक में जो है ये सभी उपस्थित रहे। तो इस प्रकार देख सकते हैं कि काफ़ी हिमाचल के जो है लगभग सभी लोगों को जो है वो मुफ़्त राशन मिलने वाला है और प्रवासी मजदूरों को one nation one ration card योजना के तहत जो है वो सस्ता में राशन जो है डिपो में मिलने वाला है। तो दोस्तों ये थी अभी की Breaking News. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके। और अभी तक आपने Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।